परिचाए बच्चो, आज हम अमलिये, ख्षारिये वा उदासीन विलियन को पहचानने के लिए एक प्रयोग करेंगे ठीक है सेर सबसे पहले एक पूंद विलियन नीले लिटमस पेपर पर डालें यदि ये लाल हो जाता है तो इस कार्थ है कि ये अमलिये वहवाहार प्रदशित करता है इसके बाद विलियन की एक पूंद लाल लिटमस पेपर पर डालें यदि ये नीला हो जाता है तो ये एक शारिये वहवाहार को प्रदशित करता है और अंत में हम पीसरे समाधान के लिए परीक्षन करेंगे, जिसमें रंग आप परिवर्थित रहता है, जिसकार्थ है कि विलियन उदासीन है, अर्थात हम कह सकते हैं कि सामय अवस्था में है सेर ये सामयवस्था क्या है? सामयवस्था वो इस्तिती होती है जिसमें चार के अणों की संख्या, अम्ल के अणों की संख्या के बराबर हो जाती है आईए इस बारे में और अधिक जाने इस पार्ट में आप भौतिक और रासाइनिक समय वस्था की बारे में अध्यान करेंगे। उद्दिश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्निक करने में सक्षम हो जाएंगे। विलियन में आईनी समय वस्था का वणन करदां। अमल, शार वा लवन की अवधारण की चर्चा करना। पीच स्केल का वरणन करना। अमल शक्ती को प्रभावित करने वाले कारकों की चर्चा करना। लवणों के जल अपघटन और उनके विलियन के पीच की चर्चा करना। बफर विलियन का वरणन करना। विलेता गुणन फल इस्थिरांग को परिभाशित करना विलियन में आयनिक सामय अवस्था सोडियम क्लोराइट जैसे पदार्थ का जलिये विलियन सल्फियोरिक अम्ल इत्यादी में से विद्युत का प्रवाह होता है जबकि शरकरा यूरिया इत्यादी के जलिये विलियन में से विद्युत का प्रवाह नहीं होता है वे पदार्थ जिन में से होकर विद्युत का प्रवाह होता है विद्युत अब घटे यानि इलेक्ट्रोलाइट कहलाते हैं जबकि जिन पदार्थों से होकर विद्युत का प्रवाहर नहीं होता है वे विद्युत अनप घट्टे यानि नौन इलेक्ट्रोलाइट कहलाते हैं वे विद्युत अब घट्टे जो अपने विलियन में लगभग पून रूप से आयनिक्रित हो जाते हैं प्रवल विद्युत अब घट्टे कहलाते हैं और वे विद्धत अबघट्टे, जो अपने विलियन में अपून रूप से आयनिक क्रित होते हैं, दुर्बल विद्धत अबघट्टे कहलाते हैं। वो सामयवस्था जिसमें जलिये विलियन में आयन संबध्ध होते हैं, आयनिक सामयवस्था कहलाती है। अमल चार वा लवन विद्धत अब घटे अमल चार वा लवन कुछ भी हो सकते हैं अमलों का स्वाद खटा होता है सिरके में एसिटिक अमल होता है इमली में टार्टरीक अमल होता है अमल नीले लिटमस पेपर को लाल बनाते हैं क्षारों का स्वाद कड़वा होता है। वे लाल लिटमस पेपर को नीला बनाते हैं। कास्टिक सोडा, वाशिंग सोडा सामानी रूप से इस्तिमाल होने वाले क्षार हैं। अमल वाख्षारों की अरेनियस अवधारणा। अमल वह पदार्थ है जो जल में मिलाए जाने पर H प्लस आइनों की सांद्रता में प्रिधी करता है। जबकि शार वह पदार्थ है जो जल में मिलाए जाने पर OH माइनस आइनों की सांद्रता में प्रिधी करता है। दुर्बल अमल कहलाते हैं। इलेक्ट्रोन की हानी से निर्मिद होता है इसलिए ये एक साधारण प्रोटॉन है और सौतंद्र रूप से विद्धिमान नहीं रह सकता है। इसलिए ऐसा माना जाता है कि ये H3O PLUS के रूप में जल के साथ से यउचन में जल मिश्रित सौरूप में विद्धिमान रहता है। इसी प्रकार हैड्रॉक्सिल आइन जल मिश्रित होकर H3O2 माइन सायन बनाता है। ब्रॉंस्टेड लॉरी अम्ल एवं क्षार उनके अनुसार अम्ल वो पदार्थ है जो प्रोटॉन प्रदान कर सकता है। संयोगमी अम्ल ख्षारक योगम निम्न अभिक्रिया में दिया गया है। अम्ल द्वारा प्रोटॉन त्यागने से बना हुआ क्षार अम्ल का संयोगमी अम्ल कहलाता है। ख्षारक योगम जैसे की H2O बटे OH- और NH4 बटे NH3 जिनका निर्मान प्रोटॉन की हानी या प्राप्ति से होता है। संयोगमी अम्ल ख्षारक योगम कहलाते हैं। उधारन निम्न ब्रोण्स्टेट क्षारों के लिए संयोगमी अम्ले लिखें। संयोगमी अम्ल का निर्मान ख्षार से प्रोटॉन की प्राप्ति से होता है। इस तरहा दिये गाएकशारों के लिए संयोगमी अम्ल निम्न हैं। ह2ो के लिए संयोगमी अम्ल ह3ो प्लस है। C2H5OH के लिए सहयुग में अम्ल C2H5OH2 प्लस है. लेविस अम्ल एवं क्षार लेविस की अवधारना के अनुसार अम्ल वो पदार्थ है जो इलेक्ट्रोनों के युग्मों को ग्रहन कर सकता है. वो धारन के लिए अभिक्रिया में BF3 अम्ल के रूप में कारे करता है. अम्लों एवं क्षारों का आइनन जल और इसके आइनी कुतपादों का आइनन इस्थिरांग शुद्ध जल एक दुर्बल विद्युत अब घट्ट है और समीकरण के अनुसार आइनी कृत होता है. अथवा सामाने रूप से इस तरह से लिखा जाता है. जिसके लिए आइनन इस्थिरांग निम्न के द्वारा निरूपित किया जाता है. के आई बराबर एच प्लस की सांद्रता गुणे ओएच माइनस की सांद्रता बटे एच टू ओ की सांद्रता. चुकि जल आशिक रूप से आइनिक रिथ है. इसकी ग्यात होने वाली सांद्रता आशिक रूप से आइनिक रिथ होगी. इसकी सांद्रता आइनन इस्थिरांग के आई के साथ संयोजित हो सकती है. और एक नया इस्थिरांग देती है, जो जल का आइनिक गुणन फल के डेवल्यू कहलाता है. माना ये समिकरण एक है. शुद्ध जल में ओएच माइनस की सांद्रता एच प्लस के बराबर होती है. इसलिए 25 डिग्री सेल्सियस पर जल में हच प्लस कमान ग्यात किया जाना है. इस तरह 25 डिग्री सेल्सियस पर आइनिक गुणन फल कमान बराबर है. प्लस के प्लस के बराबर है. 25 डिग्री सेल्सियस पर हम लिए वाक्षारिये का समरूपी प्लस करमशा साथ से कम और साथ से अधिक होगा. हम प्लस के प्लस के बराबर होती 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 है. pH तथा POH दोनों एक दूसरे से निम्न समीकरण के द्वारा संबद हैं. pH प्लस POH बराबर PKW. PKW कमान 25 डिग्री सेल्सियस पर 14 है. PKW हाइडोजन और हाइड्रोकसिल आइनों कि आपेकशिक सांद्रता को नियंत्रित करता है क्यूंकि उनका गुडन फल स्थिर रहता है. दुर्बल अमलों का आइनन इस्थिरांग दुर्बल अमल HX के विशे में विचार करें, जो की जलिये विलियन में आंशिक रूप से आइनिक रित होता है, और इसे HX की आरंभिक सांद्रता के रूप में निरूपित किया जा सकता है, जो माना किसी है? माना आइनन परिवर्तन का प्रसार अलफा है, तो HX सामिय सांद्रता C माइनस C अलफा है, H3O प्लस सामिय सांद्रता प्लस C अलफा है, तथा X माइनस सामिय सांद्रता प्लस C अलफा है. अभी करिया के लिए साम में इस्तिरांग है के ए बराबर सी वर्ग अल्फा वर्ग बटे सी गुडें एक माइनस अल्फा के ए बराबर सी अल्फा वर्ग बटे एक माइनस अल्फा के ए को अमल एचेक्स का वियोजन या आइनन इस्तिरांग कहा जाता है इसे molar संधरता के रूप में निरूपित किया जा सकता है hydrogen ion संधरता का pH scale प्राप्द करने के लिए विस्तारीट किया जा सकता है दुर्बलक्षारों का आइनन दुर्बलक्षार XOH के आइनन को इस प्रकार निरूपित किया जा सकता है चार के आइनन के लिए साम में स्थिरांग को के भी द्वारा निरूपित किया जा सकता है और ये चार आइनन स्थिरांग कहलाता है इसे निम्न रूप में दर्शाया जाता है यदि आरंबिक सांद्रता C है और चार के आइनन के मात्रा अलफा है तो साम में इस थिरांग को निम्ले रूप में लिखा जा सकता है के बी बराबर C अलफा वर्कवटे एक माइनस अलफा हाइड्रोजन आइन सांद्रता का pH स्केल प्राप्त करने के लिए विस्तारित किया जा सकता है के ए और के बी के मध्धे संबंध अभिक्रिया के लिए साम में इस थिरांग एकल अभिक्रियाओं का गुडन फल होता है इसे निम्ना नुसार प्रदशित किया जा सकता है के नेट बराबर के एक, के दो, के तीन इत्यादी संयुगमी अमल क्षारक युगल के लिए के ए, के बी बराबर के डबल्यू दूई तथा बहुक्षार की अमल एवं दूई तथा बहुक्षार की अमल एवं दूई तथा बहुक्षार की अमली एक्षार वे अमल जिनके एकणों में से एक से अधिक आइनन योग के हाइडोजन परमानों होते हैं बहुक्षार की अमलों के रूप में जाने जाते हैं। दुईक्षार की अमल H2M के लिए माना ये अभिक्रिया 1 है माना ये अभिक्रिया 2 है अभिक्रिया 1 के लिए सामिस्थरांग निमन है KAA को प्रथम आइनन इस्थरांग कहा जाता है अभिक्रिया 2 के लिए सामिस्थ रांग निम्न है के ए 2 को दुईतिय आइनन इस रांग कहा जाता है स्थिर्व वैद्धुत पल अधिक होने के कारण के ए 1 के ए 2 से पड़ा है अमल समर्थ को प्रभावित करने वाले कारक आबंद समर्थ है अमलिये प्रोटॉन और अन्य शेश अनुओं के मद्धे आबंद की समर्थ का अमलता पर प्रभाव पड़ता है समाने रूप से आबंद जितना दुर्बल होगा अमल की अमलता उतनी ही अधिक होगी आबंद दुरुमर्था अमलिये हाइडोजन एवं अन्य प्रमाणूं के मद्धे उच्च ध्रुवी आबंद प्रोटॉन के लिए अनुओं को छोड़ना आसान बनाता है और इसे अध्रुवी आबंद की तुल्ना में अपेक्षा कृत अधिक अमलिये बनाता है उसे पंक्ति में तत्वों की अमलों के लिए आबंद समर्थ एक दूसरे के और अधिक समानता की ओर प्रावृत्त होते हैं और इसलिए अम्ल की सामर्थ निर्धारण में आबंद की ध्रुवन्ता महत्पून भूमी का निभाता है। क्योंकि ध्रुवन्ता संबंदित पर्माणों की वैद्युत रनात्मक्ता पर निर्भर होती है। अमलिकी समर्थ में वैद्यत रनात्मक्ता के साथ बढ़ोत्री की प्रवृत्ती होती है, क्यूंकि आबंध अधिक ध्रुवर्ता की ओर प्रवृत्ती होता है. अमलों एवं क्षारों के आयनन में उभैनिष्ट आयन प्रभाव। हम जानते हैं जलिये SCL प्रवल अमल है, ये जलिये SCL आयन प्रदान करता है, जो एसिटिक अमल आयनन के लिए समीकरण में दाएंपक्ष में उपस्तित है. ली चैतेलियर के सिध्धान्त के अनुसार सामिस सैयोजन बाई और इस्थानांत्रित हो जाएगा. एसिटिक अमल के आयनन की मात्रा में एक प्रबल अमल के मिलाए जाने पर कमी आती है. एसिटिक अमल के आयनन में जलिये एसियल द्वारा ये कमी उभैनिस्थ आयन प्रभाव का एक उधारण है. लवणों का जलाब खटन तथा उनके विलियनों का पियज. जलाब खटन वह प्रक्रिया है जिसमें जल लवण से अभिक्रिया करके अमल एवं क्षार बनाता है. दुर्बल अमल एवं प्रबल क्षार वाला लवण. लवण Mx का जलाब खटन इस प्रकार का है. Mx के विलियन में प्रबल क्षार Moh का पून वियोजन होता है, जबकि दुर्बल अमल Hx लगभग अवियोजित रहता है. इस प्रकार के विलियन का pH सास से अधिक होता है. लवणों का जलाब खटन एवं उनके विलियनों का pH. प्रबल अमल एवं दुर्बल क्षार का लवण. लवण Mx का जलाब खटन इस प्रकार का है. Mx के विलियन में प्रबल अमल Hx का पून वियोजन होता है, जबकि दुर्बल क्षार Moh लगभग अवियोजित रहता है. इस प्रकार के विलियन में pH साज से कम होता है. प्रबलक्षार वाला लवण, लवण Mx का जलाब घटन इस प्रकार का है, Mx विलियन में दुर्बल अमल और दुर्बलक्षार दोनों आंशिक रूप से अवियोजित स्वरूप में रहते हैं, इस प्रकार के विलियन का pH निम्न है, pH पराबर 7 प्लस 1 बटे 2 गुणे, पी के ए माइनस पी के बी, यदि पी के ए माइनस पी के बी कमान, pH साथ स्यदिक है, वा धनात्मक है, और यदि पी के ए माइनस पी के बी कमान, pH साथ की अपिक्षा कम है, वा रनात्मक है. बफर विलियन बफर विलियन को ऐसे विलियन के रूप में परिभाशित किया जाता है जो अम्ल या अक्षार की अल्प मात्रा मिलाए जाने पर पीच में परिवर्तन का प्रतिरोध करता है. बफर क्रिया बफर विलियन की वहक्षमता है जो अमल वाक्षार मिलाए जाने पर पिएच में परिवर्तन का प्रतिरोध करती है। बफर क्रिया कहलाती है। नाइट्रिक अमल या हाइड्रो क्लोरिक अमल जैसे प्रभल अमल कम पिएच पर बफर के रूप में कारे करते हैं। अल्प विले लवणों की विलेता साम में किसी विलियन में विलेता लवण की लेटिस एंथेलिपी यानी पूरोश्मू तथा आइनों की विलाए की योजन एंथेलिपी पर निर्भर करती है। विलेता गुडन फल इस्थिरांग किसी अल्प विले लवण के लिए जो सामय वस्था स्थापित करने के लिए वियोजित होता है। विलेता गुडन फल इस्थिरांग को निम्न रूप में परिभाशित किया जा सकता है। इलेक्ट्रो लाइट सूत्र में जहां AY प्लस वा BX माइनस संबंदित धनात्मा केवं रनात्मा काईनों को निर्दिश्ट करते हैं और X वा Y इन आईनों की संख्या को निरूपित करते हैं। इसलिए दिये गए तापमान पर किसी अल्प विले लवन के विलेता गुडन फल को संत्रिप्त विलियन में इसके आईनों की संख्या की अवृत्ति के बराबर होती है। जिसमें प्रतेक सांद्रता पत की घात, विद्द अब घटनों के वियोजन को प्रदशित करने वाले समी करण में आने वाले आईनों की संख्या की अवृत्ति के बराबर होती है। लवन की विलेता ग्यात होने पर इसके विलेता गुडनफल की गणना की जा सकती है। उधारन के लिए मान लें AB लवन है, किसी विशिष्ट तापमान पर इसकी विलेता S मोल प्रतिलीटर है। लवन के S के मोल आइनिक रित होकर A प्लस के S मोल तथा B माइनस के S मोल देते हैं। KSB बराबर है A प्लस की सांदरता गुडने B माइनस की सांदरता के, जो की बराबर है S गुडने S यानि S वर्ग के। आइनिक लवनों की विलेता पर उभेनिष्ट आइन प्रभाव यदि NaCl विलियन में AgCl विलियन मिलाया जाए, जिनमें उभेनिष्ट आइन के रूप में Cl माइनस है, तो AgCl की विलेता कम हो जाएगी। क्यूंकि NaCl से Cl माइनस निकल कर Ag प्लस के साथ संयोजित होकर बनाता है। इसी प्रकार यदि इसके एक आइन की सांदरता में कमे आती है, तो दोनों आइनों की सांदरता बढ़ाने के लिए एक बार पुना KSP बराबर QSP होने तक अधिक लवन वियोजित होगा। ये इसके लिए भी लागू होता है, जो की NaCl विलियन में HCl का इस्तिमाल करते हुए Cl माइनस द्वारा अवक्षेपित होता है। उभेनिष्ट आयन प्रभाव को किसी विशेश आयन के लगभग संपून अविक्षेपन के लिए उप्योग किया जाता है। क्यूंकि द्रविमान निर्धारन द्वारा भारात्मक आकलन हे तो इसके आंशिक विले लवन का KSP मान बहुत कम होता है। क्या आप जानते हैं? प्रभल अमल उच्छ रूप से संक्षारग होता है। उधारन के लिए सल्फियूरिक अमल वे धात्मों को वियोजित कर सकते हैं। जो क्षार जल में वियोजित हो जाता है क्षारग कहलाता है। जब आप किसी अम्ल को क्षारक में मिलाते हैं, तो दोनों उदासीन हो जाते हैं. अम्ल और क्षारक एक साथ अभिक्रिया करके लवन और जल बनाते हैं. सारांश आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं. वह साम में, जिसके जलिये विलियन में आयन संबलित होते हैं, आयनिक साम में कहलाता है. अरेरियस के अनुसार अम्ल वह पदार्थ है, जिसे जल में मिलाने पर एच प्लस आयनों की संद्रता में बढ़ोत्री होती है. जब किक्षार वह पदार्थ है, जिसे जल में मिलाने पर ओएच माइनस आयनों की संद्रता में बढ़ोत्री होती है. बोंस्टेड एवं लॉरी के अनुसार अम्ल वह पदार्थ है, जो एक प्रोटौन प्रदान कर सकता है. क्षार वो पदार्थ है जो एक प्रोटॉन ग्रहन कर सकता है वह क्षार जो अम्ल द्वारा त्यागे गए प्रोटॉन के कारण बनता है अम्ल का सयुग में क्षार कहलाता है जबकि वो अम्ल जो क्षार द्वारा ग्रहन किये गए प्रोटॉन के कारण बनता है चार का संयुक में अम्ल कहलाता है लेविस के नुसार अम्ल वो पदार्थ है जो इलेक्टरॉनों के युक्म को गरहंट कर सकता है चार वो पदार्थ है जो इलेक्टरॉनों के युक्म को प्रदान कर सकता है किसी विलियन के pH को Hydrogen Iron की सांद्रता के रिनात्मक लगुगण के रूप में परिभाशित किया जा सकता है जलाब खटन वह प्रक्रम है जिसमें जल लवन के साथ अभिक्रिया करके अम्ल और ख्यार बनाता है बफर विलियन को उस विलियन के रूप में परिभाशित किया जा सकता है जो अल्प मात्रा में अम्ल या क्षार मिलाए जाने पर pH में परिवर्तन का विरोध करता है दिये गए तापमान पर किसी अल्प विलै लवन के विलैता गुड़न फल को संत्रिप्त विलियन में इसके आइनों की सांधरता का गुड़न फल के रूप में परिभाशित किया जा सकता है जिसमें प्रतीक सांद्रतापत की घात वित्वत अबघटनों के वियोजन को प्रदशित करने वाले समिकरण में आने वाले आइनों की संख्या की आपृति के बराबर हुती है